देश की सबसे बड़ी वाहन निर्माता कंपनी Tata मोटर्स ने आज घरेलू बाजार में अपनी मशहूर SUV सफारी के नए facelift मॉडल को लॉन्च किया है। कंपनी ने इस SUV में कई बड़े बदलाव किए हैं जो कि इसे पिछले मॉडल के मुकाबले ज़्यादा बेहतर बनाते हैं। आकर्षक लुक और दमदार फीचर्स से लैस नई Tata सफारी की शुरुआती कीमत सोलह दशमलव एक नौ लाख रुपए तय की गई है, जो कि टॉप मॉडल के लिए पच्चीस दशमलव चार नौ लाख रुपए ex-showroom तक जाती है। तो आइए जानते हैं कि आखिर नई Tata सफारी कितनी खास है। कैसी है नई Tata सफारी? Tata सफारी के नए जनरेशन मॉडल को कंपनी ने कई बड़े बदलाव के साथ पेश किया है। जहां ये SUV एडवांस फीचर्स से लैस हुई है, वहीं इसका माइलेज भी पहले से बढ़ गया है। कंपनी ने दो लीटर की क्षमता का डीजल इंजन इस्तेमाल किया गया है, जो कि एक सात शून्य पी एस की पावर और 350 न्यूटन मीटर का टॉर्क जनरेट करता है। ऑटोमेटिक गियरबॉक्स केवल एडवेंचर जोड़ वेरिएंट से ही उपलब्ध है। इसमें तीन terrain response mode normal, rough और वेट और तीन ड्राइविंग मोड इको, सिटी और स्पोर्ट भी मिलते हैं। कितना देती है SUV? Tata मोटर्स ने नए पर्सोना बेस्ड ट्रिम नामों को अपनाने के लिए पुराने वेरिएंट के नामों को हटा दिया है। नई Tata सफारी चार मुख्य ट्रिम्स में उपलब्ध है, जिसमें Smart, Pure, Adventure और Accomplished शामिल है। कंपनी का दावा है कि Tata सफारी का मैनुअल वेरिएंट सोलह दशमलव तीन शून्य किलोमीटर लीटर और ऑटोमेटिक वेरिएंट चौदह दशमलव पाँच शून्य किलोमीटर लीटर तक का माइलेज देता है। Tata सफारी में अब SUV की पूरी लंबाई में चलने वाले LED day time running lights DRLs. इसके अलावा SUV को ग्रिल को नया डिज़ाइन दिया गया है और इसमें नए हेडलैम्प के लिए एक नया आयताकार हाउसिंग दिया गया है। एलईडी स्ट्रिप से जुड़े टेल लैंप को भी नया डिज़ाइन दिया गया है। इसके अलावा कार में alloy wheel, rear skid plate और कार के किनारे पर उभरे सफारी बैज के लिए एक नया डिज़ाइन मिलता है। इंटीरियर और फीचर्स। Tata सफारी के इंटीरियर में 12.3 इंच के बड़े infotainment system और नेविगेशन के साथ एक नए डिजिटल इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर के साथ एक नया डिज़ाइन किया गया डैशबोर्ड मिलता है। स्टीयरिंग व्हील का डिज़ाइन भी बदल दिया गया है। कार में अब बैकलिट लोगों के साथ चार स्पोक अलॉय व्हील मिलता है। इसके अलावा एचवीएसी कंट्रोल के लिए एक टच बेस्ड पैनल, एक दस दशमलव दो पाँच inch digital instrument cluster, automatic variant के लिए एक नया ड्राइव सेलेक्टर और रोटरी नॉब शामिल है। इसमें digital display, dual zone climate control, पहली और दूसरी पंक्ति के लिए वेंटिलेटेड सीटें, दस speaker JBL tune sound system, rear window shades मिलते हैं।
सेफ्टी फीचर्स। नई Tata Safari सेफ्टी के लिहाज से भी बेहद शानदार है। कंपनी का दावा है कि एडल्ट सेफ्टी में नई सफारी को ग्लोबल एनसीएपी क्रैश टेस्ट में चौंतीस में से तैंतीस दशमलव शून्य पाँच पॉइंट मिले हैं। वहीं चाइल्ड सेफ्टी में उनचास में से पैंतालीस को मिले हैं। कुल मिलाकर ये SUV 5-स्टार सेफ्टी रेटिंग के साथ आती है। सेफ्टी फीचर्स के तौर पर इसमें 360 degree camera, panoramic sunroof, paddle shifters, ambient lighting, electric power tailgate और बतौर स्टैंडर्ड छह एयरबैग दिया गया है। हालांकि टॉप वेरिएंट में सात एयरबैग का विकल्प मिलता है। कंपनी ने इसमें advance driving assist system ADAS को भी शामिल किया है, जो कि इसके सेफ्टी को और भी बेहतर बनाता है। वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें और सब्सक्राइब जरूर करें।